सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है खबर का। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी आज अपना चौवालीसवां स्थापना दिवस मना रही है। स्थापना दिवस को लेकर आज देश भर में बीजेपी सामाजिक न्याय सप्ताह के रूप में मनाएगी। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की जयंती तक पार्टी कार्यकर्ता जन सरोकार से जुड़े विभिन्न कार्यक्रम का आयोजन करेंगे। साथ ही देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कार्यकर्ताओं को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित किया है। इसके अलावा बीजेपी प्रदेश दफ्तर पर यूपी प्रदेश यूपी बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी ने ध्वजारोहण किया। वहीं स्थापना दिवस को लेकर उत्तर प्रदेश सरकार के राज्य मंत्री दिनेश प्रताप सिंह ने क्या कुछ कहा है, चलिए आपको सुनाते हैं।
भारतीय जनता पार्टी आज अपना तिरालीसवां स्थापना दिवस मना रही है और इसी मुद्दे पर ज्यादा बातचीत के लिए हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार के राज्य मंत्री दिनेश प्रताप सिंह जी हैं। बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी आज से सामाजिक न्याय सप्ताह के तहत 14 अप्रैल तक एक सप्ताह बनाई मनाएगी, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के केंद्र और राज्य की जो तमाम कार्य हैं उसको जन जन तक पहुंचाया जाएगा। और प्रधानमंत्री जी की अगर बात करें तो देश भर में उनका संबोधन एलसीडी स्क्रीन पर चला जाएगा। क्या कहेंगे, क्या तैयारी है?
मैं अपने भारतीय जनता पार्टी के अनुयायियों को बहुत बहुत अपने स्थापना दिवस की शुभकामनाएं देता हूं, धन्यवाद देता हूं अपने देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी को, जिन्होंने इस देश में देश की दिशा को जो राजनीति दी है वो इससे पहले कभी लोग नहीं दे पाए, कोई राजनीतिक दल नहीं दे पाए, जिन्होंने संदेश दिया कि हम सबका साथ सबका विकास चाहते हैं और उन्होंने करके दिखाया। भारतीय जनता पार्टी के द्वारा चाहे कोई नगर हो, चाहे कोई गांव हो, सब में आज की तारीख में जिसको भी भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कोई हित और सम्मान अथवा लाभ दिया गया वो सबको समान रूप से दिया गया, चाहे वो हमारे मतदाता हों, चाहे हमारे ना हों, चाहे हमारे अनुयायी हों, चाहे हमारे आलोचक हों, इस चश्मे से कभी भारतवासियों को नहीं देखा गया। ये हमारे लिए गर्व और गौरव की बात है कि हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने एक ऐसा वातावरण दिया जो सर्व समाज के लिए लाभदायक रहा है। और मैं उम्मीद करता हूं हमारे उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने आज आ, जैसे आ, लोगों को नियुक्ति पत्र दिए हैं।
जहां एक तरफ सामाजिक न्याय सप्ताह आपका समाप्त होगा, ठीक 14 अप्रैल को समाजवादी पार्टी की तरफ से देश बनाओ देश बचाओ नारा के तहत एक यात्रा की शुरुआत की जाएगी समाजवादी पार्टी के पूर्व सांसद धर्मेंद्र यादव के द्वारा, जिसमें जाति जनगणना और तमाम मुद्दों को लेकर वो लोगों के बीच जाएंगे। क्या कहेंगे इस पे?
दो विचारधारा पूरा हिंदुस्तान देख रहा है। एक जाति के आधार पे राजनीति करने के काम करने वाली विचारधारा और एक सबका साथ सबका विकास वाली विचारधारा। अपने आप में हमारी विचारधारा जो जिसका नेतृत्व तो हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी, हमारे उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री जी, माननीय गृह मंत्री जी सभी के लोग कर रहे हैं, जो लोग समाज को ये दे रहे हैं कि हम सबके साथ हैं। और एक तरफ जनगणना करके जाति के आधार पर राजनीति करने का सपना देखने वाले समाज को तोड़ने का तो काम कर सकते हैं, समाज को जोड़ने का काम नहीं कर सकते हैं। हम जाति का आधार सेवा करने का आधार नहीं हो सकता। जातियों का उपयोग समाज में और तमाम चीज़ों के लिए होता है, शादी ब्याह के लिए होता है, तमाम और चीज़ों के लिए जातियां हुई। जाति का आधार राजनीति का नहीं हो सकता, जाति का आधार सेवा का नहीं हो सकता, जाति का आधार सम्मान का नहीं हो सकता। जो राजनीतिक दल हैं, जब वो किसी भी दल या शासक हो जाते हैं, सरकार हो जाते हैं, सबको लाभ देने के लिए हो जाते हैं, तब उनका धर्म बनता है कि चाहे किसी ने हमको वोट दिया हो, चाहे न वोट दिया हो, चाहे हमारे आलोचक हो, चाहे हमारे समर्थक हो, सबका विकास होना चाहिए। और समाजवादी पार्टी के लोग, जैसा आप सवाल कर रहे हैं कि समाजवादी पार्टी के लोग जातीय जनगणना चाहते हैं, इसका आधार क्या होता है? क्या कम जाति के लोगों को उत्तर प्रदेश में सम्मान और सेवा पाने का अधिकार नहीं है? चाहे वो जात संख्या में कम हो चाहे ज़्यादा हो, सम्मान उनको उसी भांति मिलना चाहिए जैसे ज़्यादा जनसंख्या वालों को। तो जाति गण, जाति आधार पर जनगणना का औचित्य क्या है, उसका उपयोग क्या है? एक हमारे उत्तर प्रदेश और देश के नागरिकों में जातिगत जनगणना जनगणना हो भी जाएगी तो उसका लाभ क्या मिलने वाला है? किसी राजनीतिक दल को तो लाभ मिल सकता है, लेकिन हमारे नागरिकों को क्या लाभ होने वाला है? ये तो समाज को बांटने वाली रणनीति है। इसी के कारण समाजवादी पार्टी कभी कामयाब नहीं होने वाली है और भारतीय जनता पार्टी लगातार आज की तारीख में देश नहीं दुनिया की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी के रूप में स्थापित हो गई है, क्योंकि वो सबको साथ लेके चलते हैं और समाजवादी पार्टी के लोग तोड़ने का काम करते हैं।
आखिरी सवाल, आज तमाम अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिए गए हैं, क्या कहेंगे?
मैं <clears throat> जिन जिन लोगों को नियुक्ति आज मिली है मैं उनको बधाई देता हूं, उनके परिजनों अभिभावकों को बधाई देता हूं कि आज से वो राज्य शासन के हिस्सा बने हैं, राज्य की सेवा का उनके ऊपर दायित्व है और अच्छे से वो अपने दायित्वों का निर्वहन कर सकेंगे। मैं धन्यवाद देना चाहता हूं अपने उत्तर प्रदेश सरकार के यशस्वी मुख्यमंत्री जी का, जिन्होंने बिना किसी भेदभाव पारदर्शिता के आधार पे जो भी योग्य व्यक्ति था, जो भी योग्य लोग थे हमारे अभ्यर्थी, उनको नियुक्ति मिली, जबकि पहले ऐसा नहीं होता था। कोई सूची के आधार पर नियुक्तियां होती थी, कोई और तमाम आधार पर नियुक्तियां होती थी। सूची में जिसका नाम हो गया वो चाहे योग्य है चाहे हो गया, मंत्री जी की सूची में नाम आ गया, मुख्यमंत्री की सूची के नाम आ गया, तो वो लोक सेवा आयोग और अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में चयनित हो जाया करता था। लेकिन जब से उत्तर प्रदेश में यशस्वी मुख्यमंत्री जी आए हैं, चाहे वो योग्य व्यक्ति होगा, प्रतिभावान होगा, उसको अवसर मिलेगा और कोई मान और कोई मानक नियुक्ति पाने का नहीं हो गया। सिर्फ योग्यता और क्षमता के आधार पर नियुक्ति होती है। और ऐसे समय में जिन लोगों को नियुक्तियां मिली हैं, एक ऐसे देश का निर्माण होने जा रहा है, एक ऐसे देश की नींव हमारे योगी आदित्यनाथ जी रख रहे हैं जिसको बहुत दिनों बाद लोग समझ पाएंगे। क्योंकि जब कोई व्यक्ति ईमानदारी के आधार पर चयनित होगा तो जीवन में वो ईमानदारी को अपनाएगा और एक ईमानदार राष्ट्र के निर्माण का काम करेगा। इसलिए ये नींव जो रखी जा रही है, पीढ़ियों बाद महसूस होगा कि कोई संत आया था उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री के रूप में, जिसने ईमानदारी की नींव रखी और उस पर एक भव्य भवन हमारी पीढ़ियां देखेंगी।
जी, तो हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार के राज्य मंत्री दिनेश प्रताप सिंह थे, जिनका साफ तौर पे कहना है कि सामाजिक सामाजिक सप्ताह के तहत हम जन जन तक जाएंगे, केंद्र सरकार और राज्य सरकार की नीतियों को जन तक पहुंचाएंगे। और साथ ही नियुक्ति पत्र के सवाल पे उन्होंने कहा कि पूरे पारदर्शिता के साथ हमारी सरकार काम कर रही है। कैमरामैन विजय के साथ विभांशु, prime TV lucknow.
तो अभी आप सुन रहे थे राज्य मंत्री दिनेश सिंह को। तो देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस।